गर्भनाल निकालने की प्रक्रिया में ये सावधानी होनी चाहिए कि इस हिसाब से बैठना है और अपने हाथ को अपने पेट के ऊपर। आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं कि बच्चे जो होते हैं वो गले में गर्भनाल फंसा लेते हैं। जैसा कि आपको ऑलरेडी पता होगा कि गर्भनाल जो है कई बार बच्चे एक राउंड फंसाते हैं, बहुत बार दो, तीन और लास्ट चार चार राउंड तक बच्चे गले में फंसा लेते हैं। इससे क्या क्या ड्रॉबैक क्या क्या होता है, इसे फंसाने के कारण आपके शरीर में परिवर्तन, और अगर आपके बच्चे ने गर्भनाल फंसा लिया है तो वो आप कैसे निकालेंगी, इन्हीं सारे पॉइंट के ऊपर हम बात करेंगे। और एक नया क्वेश्चन ऐड किया जाएगा, जैसे कि क्या गर्भनाल बच्चे गले में जब भी लगा लेते हैं तो क्या उन महिलाओं की सिर्फ सिजेरियन डिलीवरी होती है, क्या उन महिलाओं को लेबर पेन नहीं आता है जिनके बच्चे ने गर्भनाल फंसा ली है। कंप्लीट जानकारी के लिए इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। वेलकम, मेरा नाम है श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। यहाँ हम बात करते हैं गर्भनाल की। गर्भनाल के थ्रू बच्चे को भरण पोषण पूरे समय मिलता है, एक से लेके नौ महीने तक। बच्चा माँ से कनेक्टेड होता है तो वो सिर्फ गर्भनाल से। गर्भनाल कुछ महिलाओं का छोटा होता है, कुछ महिलाओं का गर्भनाल बड़ा होता है। जिन महिलाओं का गर्भनाल छोटा होता है उनके बच्चे गले में बहुत कम लपेटते हैं, क्योंकि जब गर्भनाल ही छोटा है तो वो लपेटेंगे क्या। अब दूसरी चीज़ है कि जिन बच्चों का गर्भनाल ज़्यादा बड़ा होता है, मेडिकल साइंस उसे एक हेल्दी प्रेगनेंसी के लिए अच्छा मानती है, लेकिन इसके ड्रॉबैक यही होते हैं कि बच्चे गले में कभी एक राउंड कभी दो राउंड, इस तस्वीर को देखकर समझ सकते हैं बच्चे अपने पूरी बॉडी में भी गर्भनाल लपेट लेते हैं, तो ये बहुत कॉमन है। एक क्वेश्चन ये आ रहा था, किसी कोई मेल सब्सक्राइबर हैं, वो अपनी वाइफ के लिए बार-बार क्वेरीज पूछ रहे हैं, और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब भी कोई मेल सब्सक्राइबर अपने वाइफ के लिए कुछ भी क्वेश्चंस पूछते हैं, मैं ज़रूर उनके क्वेश्चन को रिप्लाई करने की कोशिश करती हूँ। वैसे तो मेरे पास कम समय होता है, जैसे कि आप लोगों को ऑलरेडी पता है, फिर भी अच्छा लगता है कि अपने वाइफ की केयर करना। तो उनका ये क्वेश्चन आ रहा था कि बच्चे का गर्भनाल के थ्रू एक या दो लेयर फंस चुका है गले में, जो उनको अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट्स के थ्रू दिखा है, तो क्या इससे बच्चे के ऊपर कोई बुरा असर पड़ेगा, एक्चुअली होगा क्या? उनका साफ-साफ ये क्वेश्चन है कहीं कि बच्चा खुद को तो कुछ नुकसान तो नहीं पहुंचा लेगा। तो सबसे बड़ी बात है कि अगर बच्चे गले में गर्भनाल लगाते हैं या बॉडी के हिस्से में, उनको कोई भी नुकसान नहीं होता और वो पूरी तरीके से सरवाइव करते हैं, एकदम नॉर्मल सरवाइव करते हैं। क्योंकि गर्भनाल जो होता है ना वो बहुत चिकना होता है, सॉफ्ट होता है, और जब तक बच्चा माँ के पेट के अंदर होता है गर्भनाल उसके शरीर का हिस्सा है, तो इसलिए उसे कुछ भी नहीं होता है। हम अपनी प्रेगनेंसी में जब लेट कर सोते हैं तो कई बार ऐसा हमने महसूस किया है, आप भी कर रहे होंगे कि पेट के नीचे ऐसा लगता है कि बच्चे ने अपने पैर को घुसा दिया, आप ऐसे करवट में सोए हैं, लेफ्ट या राइट किसी भी करवट में, और ऐसा आपको लगेगा कि जा बच्चे की हाथ दब गई या पैर दब गए मुझसे, तो क्या होगा? कुछ नहीं होता है। क्यों कुछ नहीं होता है? क्योंकि जब तक बच्चा माँ के शरीर के अंदर होता है तो माँ के शरीर का वो एक पार्ट है, वो एक हिस्सा होता है जो डायरेक्टली कनेक्टेड होता है। वैसे तो हम अपने माँ के शरीर का पार्ट पूरी ज़िंदगी होते हैं, लेकिन यहाँ जो पेट के में जब रहने पे वो डायरेक्टली इस हिसाब से हिस्सा कनेक्टेड होता है कि उसको कुछ भी नहीं होता है। तो सेम वैसे ही गर्भनाल से कभी भी किसी बच्चे की डेथ नहीं होती है, आपको डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब ये गर्भनाल को कैसे निकाल सकते हैं? गर्भनाल को कोई भी नहीं निकाल सकता है, उसे डायरेक्टली बच्चा ही निकालेगा जब उसे निकालना होगा, या नहीं निकालना होगा तो वो नहीं भी निकाल सकता है, लेकिन निकाल भी सकता है। दोनों क्वेश्चन आसानी से इसके बन सकते हैं। अब पूछा जाए ये चीज़ है कि गर्भनाल को लेकर बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं अलग-अलग तरीके के कि लपेटा हुआ है तो लेबर पेन आएगा कि नहीं आएगा। लेबर पेन लगभग नाइन्टी नाइन्टी परसेंट नहीं आएगा, क्योंकि अभी जितनी भी सब्सक्राइबर ने कमेंट किया किसी को लेबर पेन नहीं आया क्योंकि गर्भनाल फंसा था। अब यह है कि क्या सिजेरियन डिलीवरी ज़्यादा होती है गर्भनाल फंसने के कारण? तो ये बात भी बिल्कुल सही है कि सिजेरियन ज़्यादा किया जाता है। क्यों क्यों किया जाता है? बच्चा जब एक या दो गर्भनाल बच्चे ने फंसाया तो डॉक्टर चुटकियों में निकाल देते हैं, या फिर जब बच्चे का सर निकल रहा होता है नॉर्मल डिलीवरी के प्रोसेस में तब निकाल देते हैं। लेकिन ज़्यादा बच्चे फंसा लेते हैं, बॉडी में फंसा लेते हैं, तीन या चार लेयर, इतना ज़्यादा मोटा मोटा यहाँ लेयर कर लेते हैं ना बच्चे की डॉक्टर्स कुछ नहीं कर पाते, उसे सिजेरियन के थ्रू ही निकाला जाता है। Thanks for watching guys, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।